Guys, आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा radiator के बारे में, यानी कि Transformer में जो radiator का यूज़ होता है उसके बारे में। आखिर ये radiator का पूरा क्या फंडा है, इस वीडियो के अंत होने तक आपको समझ में आ जाएगा। और एज ए इलेक्ट्रिकल इंजीनियर आपको इससे रिलेटेड एक स्पेसिफिक जानकारी होना ही चाहिए, जैसे कि मैं हर एक वीडियो में बोलता हूँ। तो चलिए गाइस, बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस, अब सीधे आते हैं टॉपिक पे, आखिर ऐसा क्या पर्पस है जिसके वजह से radiator को लगाया गया है। तो गाइस, हमारे Transformer में जो है दो वाइंडिंग्स होते हैं, हम सभी लोगों को पता है। एक है प्राइमरी वाइंडिंग और दूसरा है हमारा सेकेंडरी वाइंडिंग। जब इस वाइंडिंग्स में पावर को सप्लाई दिया जाता है तो इस वाइंडिंग्स में लॉसेस होते हैं, जिसे हम लोग जो है कोर लॉस कहते हैं। और ये कोर लॉस के वजह से जो है हीट जनरेट होता है। और गाइज, ये Transformer में ये हीट जनरेट होने के कारण हमारे Transformer में जो इंसुलेशन के लिए ऑयल का यूज़ किया जाता है, वो ऑयल भी जो है कहीं ना कहीं वो भी हीटअप होना स्टार्ट हो जाता है। गाइस, जनरली ये जो Transformer के ऑयल है, ये तो बेसिकली हम सभी लोगों को पता है कि ये ऑयल जो है Transformer में एज ए इंसुलेटर बिहेव करता है और दूसरा कूलिंग पर्पस के लिए भी जो है ये ऑयल बहुत इंपॉर्टेंट रखता है। अगर हमारे Transformer का रेटिंग बहुत ज़्यादा है या फिर Transformer का साइज बहुत बड़ा है तो उसके ऊपर डिपेंड होता है कि हमारे Transformer में radiator का यूज़ किया जाएगा या फिर नहीं। अब गाइस, जैसे कि पहले मैंने बताया कि ऑयल जो है हमारे Transformer को कूलिंग करती है, लेकिन वो एक हद तक करेगी, यानी कि एक रेटेड हमारे Transformer के, तो उस Transformer के लिए ये सिर्फ ऑयल से कूलिंग जो है एक सफिशिएंट नहीं हो पाता है, जिसके लिए हमें Transformer में जो है radiator का यूज़ किया जाता है। ये जो radiator होते हैं ये पतले पतले सीट्स रहते हैं। ये पतले सीट्स के बीच में जो है सिलेंड्रिकल शेप का आपको जो है एक लाइंस देखने को मिलेगा, जो कि पूरा होलो रहता है ऊपर से नीचे तक। अब गाइस, हमारे Transformer में अगर हम लोग ये radiator को लगा देते हैं तो क्या होता है कि हमारे Transformer का ऑयल ये जो है हमारे radiator और मेन टैंक इस दोनों के बीच में जो है ये सर्कुलेट होना स्टार्ट होता है। और जैसे कि हम सभी लोगों को पता है कि अगर हम लोग एक कप चाय को अगर कप में पी रहे हैं तो वो जो है बहुत देर तक गर्म रहता है, लेकिन अगर हम उसे एक प्लेट पे डाल देंगे तो वो प्लेट में जो है बहुत जल्दी हमारा चाय ठंड हो जाएगा। उसका रीज़न बस इतना है कि उसका जो एरिया है वो जो है इंक्रीज हो गया है, जिसके वजह से वो बहुत जल्दी ठंड हो जा रहा है। तो इसी कॉन्सेप्ट को हमारे radiator में भी यूज़ किया गया है। ये जो radiator, ये radiator क्या करती है, वो एरिया है उस एरिया को बहुत ज़्यादा सफिशिएंट इंक्रीज कर देती है, जिसके वजह से हमारा जो ये ऑयल है बहुत जल्दी ठंड हो जाता है। और इस radiator के थ्रू जब हमारा ऑयल सर्कुलेट होता है मेन टैंक के अंदर, तो उस टाइम हमारा ऑयल जो है बहुत जल्दी कूल हो जाता है। और गाइज, ये बड़े Transformer के लिए ये radiator जो है एक बहुत वाइटल रोल प्ले करती है, इस बात को भी जो है आपको ध्यान में रखना है। बेसिकली हमारा जो पावर Transformer होता है इसमें जो है radiator का यूज़ तो मस्ट है, क्योंकि ये पावर Transformer जो है कभी भी हमारा ऑफ नहीं रहता है, जो है ट्वेंटी फोर इंटू सेवन हमारे पावर को आगे जो है सप्लाई देता रहता है। तो गाइस मैंने अभी आपको जो बताया ये जो है एक radiator से रिलेटेड है। गाइस अगर आपको मेरा समझाने का टेक्निक पसंद आ रहा है और अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाले जो भी वीडियोस की अपडेट है वो आपके तक बहुत आसानी से पहुंच जाए। और गाइस अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें ताकि उन्हें भी पता चल सके कि इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से रिलेटेड कौन कौन से ऐसे फैक्ट्स हैं। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए।